Good day to all the viewers. आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात करूंगा आपके साथ with regard to our batch which we started recently for JKSSB JE Electrical. JE Electrical का बैच जिसमें अभी तक हमने नेटवर्क एनालिसिस और कंट्रोल कंप्लीट किया है और उसके हमने ऑनलाइन पेपर भी आपको अपलोड कर दिए हैं along with the answer key. कल हमने, पिछले कल हमने इलेक्ट्रिकल कोर के सब्जेक्ट शुरू किए। मिस्टर पाठक हैं जो ग्वालियर से आए हैं और कुछ लोग और आने वाले हैं जो इलेक्ट्रिकल कोर के सब्जेक्ट पढ़ाएंगे और फिर उसके बाद जो इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन के सब्जेक्ट बचे हैं वो दोबारा मिस्टर एम एस चौहान पढ़ाने आएंगे। हमारी पूरी कोशिश है कि जो भी पढ़ाए वो बढ़िया पढ़ाए ताकि हमारे रिजल्ट अच्छा आए। हमारा टारगेट होता है रिजल्ट। सबसे पहले तो मैं आपका ये जो एक र्यूमर मार्केट में फैला है कि एग्ज़ाम नहीं होने वाला, एग्ज़ाम कौन लेगा, jkssb मना कर गई, ये वो, these are all rumours. कोई भी पेपर लेगा, jkssb ले, कारपोरेशन ले, एसएससी ले, कोई भी ले, एनीबडी। मैंने पिछली बार भी बोला पेपर तो होना है, वैकेंसीज अवेलेबल हैं, बार बार बात हो रही है मीडिया में भी, वैकेंसीज आर अवेलेबल, अपना डिपार्टमेंट चलाना है। और अभी थोड़े दिन पहले एक और र्यूमर फैल गया, प्राइवेटाइजेशन हो रही है, तो then what? अरे जेई तो गवर्नमेंट के होने हैं, एई तो गवर्नमेंट के होने हैं, वो सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन करना, मीटरिंग करना काम प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन का होगा। हर स्टेट में ऐसे ही है, जेई गवर्नमेंट के होते हैं, एई गवर्नमेंट के होते हैं, सारा स्टाफ गवर्नमेंट का होता है, जो जेई एंड उससे ऊपर के जो लोग होते हैं, they are all the government people. और हमारे पास ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में बैच चल रहे हैं और बच्चे उसको पढ़ रहे हैं। कल हमने शुरू किया था मेजरमेंट, जो इलेक्ट्रिकल कोर का एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। मैं आज जो मेन बात करने लगा हूँ वो ये है कि पाठक साहब ने मुझे एक बहुत ही अहम बात जानकारी दी, क्योंकि ये तो पूरे इंडिया में पढ़ाते हैं, बड़े माने हुए फैकल्टी हैं, और इन्होंने बोला कि सर 85% जो क्वेश्चंस आते हैं JE Electrical में, जो आरआरबी जेई में, वो आते हैं मेजरमेंट से, मशीन से, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, पावर सिस्टम्स, जो चार कंपोनेंट हैं जिनसे 85% क्वेश्चन आते हैं। अगर आप इन चार कंपोनेंट को कर लेते हैं तो आपकी नॉट ओनली पास होने की संभावना but getting into the merit उसकी संभावना बढ़ जाती है। तो जो बच्चे इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन के हैं, जिन्होंने अभी तक हमें ज्वाइन नहीं किया, कहीं ने तो ज्वाइन किया है, नहीं किया वो ज्वाइन करें, क्योंकि आप किसी भी जॉब के लिए जब ट्राई करेंगे आपको मेजरमेंट भी पढ़ना है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स भी पढ़ना है, पावर सिस्टम भी पढ़ना है और मशीन भी पढ़ना है। इन चीज़ों के लिए मिस्टर पाठक जो आए हैं ये एक माने हुए फैकल्टी हैं, और इससे अलावा और बाकी जो पहले आ चुके हैं और जो आने वाले हैं, हम बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे हैं। टीचिंग लर्निंग प्रोसेस पे कंप्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं हो रहा है। वी आर गोइंग अकॉर्डिंगली. बढ़िया टीचर आ रहे हैं, बढ़िया पढ़ा रहे हैं। और अगर आप र्यूमर लेके बैठ गए तो बैठे रहो, अचानक एक रोज एडवर्टीजमेंट आ जाएगी, मैंने आज आपको बता दिया अचानक, और फिर आपको जो, जो प्रेशर है रिक्रूटमेंट एजेंसी प्रेशर है, you know, अभी तो पॉलिटिकल प्रोसेस भी स्टार्ट हो गया, अगले चार अक्टूबर, पाँच या पाँच या छः अक्टूबर तक तो गवर्नमेंट भी बन जाएगी, उसके बाद प्रेशर बिल्ड अप हो जाएगा। और अगर एडवर्टीजमेंट हो गई और अगर आपको बोला महीने के बाद पेपर दो, कोई नहीं पढ़ाएगा, हम तो नहीं पढ़ाएंगे भाई, very difficult, we can't teach. आप चार सब्जेक्ट के लिए तो आइए, आप मशीन पढ़िए, जो कल स्टार्ट किया मेजरमेंट वो पढ़िए, उसके बाद मशीन पढ़िए, उसके बाद पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़िए, पावर सिस्टम पढ़िए, और बाकी सब्जेक्ट्स आपकी मर्जी है, क्योंकि जो बच्चे इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन बैकग्राउंड के लोग हैं वो बाकी सब्जेक्ट तो पढ़े हुए हैं, लेकिन ये चार सब्जेक्ट नहीं पढ़े और वो पढ़ भी नहीं सकते जब तक कोई अच्छा टीचर उनको पढ़ाने वाला नहीं होगा। और मैं बार बार आपको बोल चुका हूँ, there is no teacher in J and K who can teach you, who can teach you these four components of the level which these people are teaching. आप देखेंगे जो हमने पिछले दिनों जो क्वेश्चन पेपर सेट किया और बच्चों को भेजे, हमने चार क्वेश्चन पेपर हमने भेजे, तो इन लोगों का जो लेवल है वो आपको ज़रूर चाहिए। अब तो jkssb हो या कारपोरेशन जो भी हो, ये मेरी बात याद रखें, level of examination has gone very high. आज जो भी एग्जाम हो रहे हैं पूरे इंडिया में, उनका लेवल बहुत हो चुका है। अब जो रिक्रूटमेंट एजेंसीज हैं उनकी एक्सपेक्टेशन सबसे बढ़ गई हैं। आप कहेंगे हम घर बैठ के पढ़ लेंगे, ऐसा नहीं होने वाला। और आप आइए, आप हमारी डेमो क्लासेस लीजिए। अगर ऑनलाइन डेमो क्लासेस लेनी है तब भी आप देखें स्क्रॉल पे नीचे हमारे नंबर चल रहे हैं, आप किसी भी नंबर पे कॉल करें, आप हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करें, विल रिस्पॉन्ड। लेकिन ये आपकी बेहतरी के लिए कह रहा हूँ कि एटलीस्ट जो चार इलेक्ट्रिकल के कोर सब्जेक्ट्स हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन के बच्चे हैं वो पढ़ें, और बाकी भी जो इलेक्ट्रिकल वाले भी हैं वो भी पढ़ें, ताकि, अ, बिना पढ़े, बिना अच्छी तैयारी किए, बिना अच्छे टीचर की मदद से नहीं होने वाला, खासकर उन बच्चों का जो दस-दस साल का गैप हो गया। हमारी क्लास में बैठे हैं अभी भी तीन चार बच्चे जो आठ आठ साल पहले उन्होंने बीटेक किया इलेक्ट्रिकल का, और वो कह रहे हैं कि आज हमको बहुत अच्छा लग रहा है, हमें ऐसा लग रहा है कि हमको रिवीजन हो रहा है, जो हमने आठ साल पहले पढ़ा था आज हमको इन टीचरों के माध्यम से अच्छा लग रहा है। इसलिए आप आइए और पढ़िए, मेहनत करिए। आप हमारे पास नहीं आइए, let it be, लेकिन आप र्यूमर्स पर मत जाइए। ये मत कहिए कि निजी रिक्रूटमेंट होनी नहीं है। तो अगर रिक्रूटमेंट नहीं होनी तो बॉम्बे कहाँ से आएंगे लोग? बॉम्बे से आएंगे जेई, कलकत्ता से आएंगे जेई, कहाँ से आएंगे? वो आप ही में से होने हैं, लेकिन आप में से वो जो पढ़ेंगे, जो मेहनत करेंगे और जिनकी पढ़ाई ठीक होगी, अच्छी होगी, वही लोग हैं। Thank you very much.